गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। पिछली कक्षा में हम लोगों ने शिक्षा और दर्शन का संबंध प्रारंभ किया था पढ़ना। तो इसके अंतर्गत हम ये देख रहे थे कि किस तरह से शिक्षा दर्शन पर आश्रित है। उसके अंतर्गत हम लोगों ने दो पॉइंट्स पढ़े भी थे, यानी पहला दर्शन जीवन के उस वास्तविक लक्ष्य को निर्धारित करता है जिससे शिक्षा को प्राप्त करना है, और दूसरा दर्शन शिक्षा के विभिन्न अंगों को प्रभावित करता है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों ने जो कुछ भी मैंने कल आप लोगों को बताया वो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर किसी छात्र को कोई दिक्कत है तो वो मुझसे संपर्क कर सकता है। इसके बाद हम इसी के अंतर्गत तीसरे पॉइंट पे आते हैं कि महान दार्शनिक महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। तो अगर हम देखें इसी से सिद्ध होता है कि किस तरह से शिक्षा दर्शन पर आधारित है या आश्रित है। तो अगर आप देखोगे तो जितने हम महान दार्शनिक देखते हैं वो महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। जैसे हम देखते हैं अरस्तु, Plato, Socrates, Aurobindo Ghosh, Vivekananda, Gandhi, Russell, Dewey, इसके रविन्द्रनाथ टैगोर। तो अगर हम ये देखते हैं जितने भी ये दर्शन शास्त्री हैं ये सारे महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। तो इसी से समझ में आता है कि दर्शन और शिक्षा का आपस में कितना गहरा संबंध है। तो हम अगर देखें अरस्तु, प्लेटो या सुकरात, अरविंदो घोष या विवेकानंद, गांधी, जॉन डीवी, रविन्द्रनाथ टैगोर और गिजू भाई, हम चाहे जितने नाम ले लें, ये सारे महान दार्शनिक भी थे और महान दार्शनिक के साथ साथ महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। तो इसी से इस बात को, इस संबंध, ये संबंध उजागर होता है। इसके बाद हम इसी के अंतर्गत दूसरा जो इसका पक्ष है उसमें आते हैं कि अभी तक हम ये पढ़ रहे थे कि किस तरह से शिक्षा दर्शन पर आश्रित है। अब हमें इसका दूसरा पहलू देखना है कि किस तरह से दर्शन शिक्षा पर आश्रित है। तो अगर हम ये देखें तो ये एक के बिना दूसरा अधूरा है, दोनों दर्शन एक दूसरे पर आश्रित हैं। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि मतलब किस तरह से दर्शन शिक्षा पर आश्रित है। तो इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट है वो ये है कि education is a dynamic aspect of philosophy, यानी शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक साधन है। अगर हम देखें तो शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक साधन कैसे है, क्योंकि दर्शन क्या है, दर्शन में गत्यात्मकता का गुण नहीं होता। शिक्षा क्या करती है, उसको गतिशील बनाती है। जैसे हम कोई कार्य करते हैं तो कार्य करने के लिए दो क्रिया कार्य कर, चीज़ें करनी पड़ती हैं। एक तो योजना बनानी पड़ती है और फिर उस योजना को अप्लाई करना पड़ता है। तो अगर हम ये देखें तो शिक्षा क्या आ, मतलब दर्शन क्या करती है? ये योजना वाला पक्ष है और शिक्षा क्या है? ये प्रयोग वाला पक्ष है। यानी दर्शन क्या करती है? ये सैद्धांतिकता यानी सिद्धांतों का निर्माण करती है। शिक्षा क्या करती है? उन सिद्धांतों का व्यवहारिक उपयोग करती है। अगर आप ये सोचो कि एक कोई दर्शन शास्त्री हो कोई या कोई भी दर्शन हो और उसने सिद्धांत दे दिए कि मतलब जीवन का उद्देश्य ये होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, लेकिन उन सिद्धांतों का प्रयोग अगर शिक्षा ना करे तो शिक्षा उन सिद्धांतों के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य न निर्धारित करे, उन सिद्धांतों के आधार पर पाठ्यक्रम न निर्मित करे, उन सिद्धांतों के आधार पर शिक्षण विधियों का चुनाव न करे, उन सिद्धांतों के आधार पर अनुशासन का स्वरूप न निर्धारित करे, उन सिद्धांतों के आधार पर जो विद्यालय का वातावरण है उसका न निर्माण करे, उन सिद्धांतों के आधार पर शिक्षक छात्र जो संबंध है वो वैसा ना हो, तो बात वही है कि दर्शन के जो सिद्धांत हैं वो किसी काम के नहीं हैं। यानी जब तक शिक्षा इनको अपने ऊपर अपने व्यवहार में लागू नहीं करती। तो अगर हम देखें तो दर्शन सैद्धांतिकता की बात करता है और शिक्षा व्यवहारिकता की, यानी जो योजना पक्ष है वो दर्शन निर्धारित करता है और जो प्रयोगात्मक पक्ष है वो शिक्षा निर्धारित करती है। तो अगर हम ये देखें तो शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक साधन है, यानी इससे शिक्षा द्वारा दर्शन गतिशील रहता है। फिर इसके बाद दूसरा है, शिक्षा लक्ष्य को प्राप्त करने का एक साधन है। ये लक्ष्य को प्राप्त करने का एक साधन कैसे है? मतलब आप ये देखो कि जब हम दर्शन का अध्ययन करते हैं तो दर्शन क्या करता है? दर्शन हमें जीवन के अंतिम लक्ष्य को निर, को बताता है, यानी वो जीवन के अंतिम लक्ष्य को निर्धारित करता है। ठीक है, जैसे हम अलग-अलग दर्शनों में देखेंगे तो जीवन के अलग-अलग लक्ष्य हैं। जैसे आदर्शवादी दर्शन में जीवन का अंतिम लक्ष्य क्या है? आत्मानुभूति। ठीक है, प्रकृतिवादी दर्शन में जीवन का अंतिम लक्ष्य क्या है? प्रकृति के साथ समायोजन या प्रकृति के साथ अनुकूलन और प्रकृति के अनुसार जीवन जीना। ठीक है, इसके अलावा जैसे यथार्थवादी दर्शन का हम उदाहरण ले लें तो यथार्थवादी दर्शन ये कहता है जीवन का कोई आध्यात्मिक लक्ष्य नहीं है, बल्कि केवल भौतिक जगत ही सत्य है। तो जीवन का अंतिम लक्ष्य क्या है? भौतिक उन्नति प्राप्त करना ही जीवन का अंतिम लक्ष्य है। इसके बाद जो प्रयोजनवादी हैं तो प्रयोजनवादी भी किसी आध्यात्मिक जगत पर यकीन नहीं करते, वो केवल भौतिक जगत पर और भौतिक उन्नति पर की बात कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने इसके साथ-साथ व्यक्ति के या बालक की सामाजिक गुणों के विकास पर बहुत बल दिया है। उन्होंने कहा कि वैसे तो सब कुछ इस प्रकार मतलब सृष्टि में सब कुछ परिवर्तनशील है, लेकिन एक हकीकत नहीं बदलेगी, वो ये कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और उसका हर तरह का जो विकास है वो केवल समाज में रहकर ही संभव है, यानी समाज विहीन मनुष्य की कल्पना नहीं की जा सकती। और मनुष्य का भी तभी विकास हो सकता है जब उसमें उचित सामाजिक गुणों का विकास हो। और सामाजिक गुणों का विकास कब होगा? जब वो सामाजिक अंतःक्रियाओं में भाग लेगा। तो यानी प्रयोजनवादी दर्शन में जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है कि भौतिक सुख और भौतिक उन्नति और सामाजिक गुणों का विकास। तो कहने का मतलब ये है कि ये दर्शन शिक्षा के लक्ष्य को तो निर्धारित कर देता है, लेकिन उन लक्ष्यों को प्राप्त करने का साधन जो है वो शिक्षा है। यानी शिक्षा वो जो लक्ष्य निर्धारित किया है दर्शन ने, शिक्षा उन लक्ष्यों को प्राप्त करती है। यानी दर्शन लक्ष्य निर्धारित करता है, शिक्षा साधन है उस लक्ष्य तक पहुँचने का। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों ने आज की कक्षा में जो कुछ भी पढ़ा है, और मैं वीडियो ज़्यादा लंबा भी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये हम लोग थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ेंगे, और जहाँ पे भी आपको दिक्कत समझ में आए वहाँ पर आप मुझसे संपर्क करें, क्योंकि एक बार अगर ये जो टॉपिक है ये अच्छे से आपको समझ में आ गया कि शिक्षा और दर्शन का आपस में क्या संबंध है, तो आगे के जितने टॉपिक हैं जो भी हम दार्शनिक विचारधाराएँ पढ़ेंगे वो आपको आसानी से समझ में आएंगी। जैसे आदर्शवाद है, प्रकृतिवाद है, यथार्थवाद है, प्रयोजनवाद है, तो ये सारी चीज़ें अब आप आपको आसानी से समझ में आएंगी। और मैं आपसे बार-बार कहता हूँ कि चीज़ों को रटने का प्रयास मत करिएगा, इसको समझने का प्रयास करिएगा। ये ऐसा विषय है कि ये रटने से नहीं समझ में आता है, इसको समझने का प्रयास करिए, और फिर भी अगर कोई दिक्कत हो तो आप मुझसे संपर्क करिए। तो आज की कक्षा में बस इतना ही। अगली कक्षा में हम इसका जो आगे का पक्ष है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।